नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। किसान महापंचायत लगा करके केंद्र की मोदी और उत्तर प्रदेश की योगी सरकार को घेरने वाले Rakesh Tikait के खिलाफ अब यूपी के अंदर में पोस्टर लगने शुरू हो गए हैं। Rakesh Tikait के ऊपर में हमला बोलते हुए कई संगठनों की तरफ से पोस्टर लगाए गए हैं और कहा गया है कि ये किसान विरोधी व्यक्ति है और ये जानबूझ करके इस तरह की के, के आयोजनों के सहारे जो राज्य का आपसी सौहार्द सौहार्द है उसको बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है। केंद्र सरकार ने लागू किए गए कृषि कानूनों का किसान संगठन लगातार विरोध कर रहे हैं। इसी बीच किसानों का नेतृत्व कर रहे किसान नेता Rakesh Tikait के विरोध में बहराइच जिले के विकास भवन जिला जज गेट के सामने जिले जेल के पीछे की दीवार, पानी टंकी समेत कई स्थानों पर उनके खिलाफ पोस्टर लगाए गए हैं। दीवारों पर लगे पोस्टर किसान कर्ज मुक्त अभियान कमेटी नाम के संगठन की ओर से लगाए गए हैं। पोस्टर में Rakesh Tikait को किसान के नाम पर कलंक बताते हुए उन्हें जूते मारने पर 11 लाख का इनाम देने की घोषणा भी की है। इस पोस्टर में किसान नेता Rakesh Tikait पर खालिस्तान, देशद्रोही हवाला और कांग्रेस से फंडिंग कर आंदोलन चलाने का आरोप लगाया जा रहा है। इतना ही नहीं, पोस्टर में किसान नेता टिकैत को किसान कुल का कंस तक बताया गया है। पोस्टर लगने के बाद पूरे जिले में हड़कंप मच गया है। लोग एक दूसरे से इस मुद्दे पर चर्चा में जुट गए हैं। पुलिस ने पोस्टर लगाने वाले किसान कर्ज मुक्त अभियान कमेटी के राष्ट्रीय संयोजक जैनू ठाकुर को गिरफ्तार भी कर लिया है। आनन फानन में पुलिसकर्मियों ने शहर के विभिन्न दीवारों पर लगे इस तरह के पोस्टर को हटाया है।
बहराइच जिला अध्यक्ष के द्वारा हमारे निर्देश पे पोस्टर लगाए गए हैं और ये जो पोस्टर लगाए गए हैं वो टिकैत के खिलाफ है। टिकैत जो है किसान के नाम पे एक कलंक है और उसको जो जूतों से पीट कर तो हमारी तरफ से 11 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। हमारे निर्देश पे पोस्टर लगाए गए हैं बहराइच में।
Rakesh Tikait ने किसान महापंचायत के सहारे यूपी के अंदर में चुनाव से पहले सियासी जमीन बनाने की कोशिश की है। दरअसल लगातार जब से तीन कृषि जो कानून हैं उसका विरोध शुरू हुआ, उसके बाद दिल्ली के कई बॉर्डरों पर किसानों की तरफ से लगातार प्रदर्शन किए जा रहे हैं। किसान नेताओं की मांग है कि सरकार को ये तमाम जो भी फैसले लिए गए हैं कृषि कानून के माध्यम से, उन तमाम फैसलों को वापस लिया जाना चाहिए। वहीं एमएसपी पर सरकार को लिखित जो है गारंटी देनी चाहिए। इन तमाम मुद्दों को लेकर के उत्तर प्रदेश में जो है वहाँ एक बड़े कार्यक्रम का आयोजन हुआ जिसका नाम रखा गया किसान महापंचायत। उसमें करीब पाँच लाख से ज़्यादा किसान नेताओं या फिर किसानों के जुटने का दावा किया गया। इस पूरे कार्यक्रम के दौरान मौजूदा योगी आदित्यनाथ जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और साथ ही साथ केंद्र में प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ में जबरदस्त नारेबाजी की गई। उस पूरे कार्यक्रम में निशाने पर मोदी और योगी ही रहे। इन तमाम चीजों के बीच में अब Rakesh Tikait के खिलाफ उत्तर प्रदेश के कई शहरों में उनके खिलाफ पोस्टर लगाए गए हैं और खास बात यह कि इस पोस्टर में लोगों को उन्हें जूते मारने पर 11 लाख रुपए का इनाम देने का ऐलान भी किया गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।